नमस्कार, Mandal News बुलेटिन में आपका स्वागत है। आइए पेश करते हैं आज के प्रमुख मुख्य समाचार। शहर के वल्लभनगर परिसर में रहने वाले दो युवक गुरु पूर्णिमा निमित्त शेगांव गजानन महाराज के दर्शन के लिए जा रहे थे। तब आदिवासी हॉस्टल के पास इन दोनों युवकों पर चाकू से जानलेवा हमला किया गया। इस हमले में एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया, जबकि दूसरा मामूली रूप से घायल हुआ। यह घटना शनिवार की रात 11 बजे के दौरान घटी। दोनों घायल युवकों के नाम पार्वती नगर निवासी प्रेम मोतीलाल यादव उम्र 18 और हिमांशु पुंडलिक धांडे उम्र 18 है। प्रेम यादव गंभीर रूप से घायल हो गया। हमले में उसके पेट में चाकू फंस गया। इस कारण हिमांशु उसे तत्काल अपनी दुपहिया पर बैठाकर पहले राजापेठ पुलिस स्टेशन ले आया। पश्चात पुलिस उसे पुलिस वाहन में जिला अस्पताल ले आई। अस्पताल में उसके पेट में गहरा चाकू देख सभी डॉक्टर परेशान हो गए। उन्होंने प्रेम पर तत्काल उपचार शुरू किया, लेकिन डॉक्टरों की लापरवाही के कारण शस्त्रक्रिया होने में देरी होने से करीबन एक घंटे तक जख्मी प्रेम के पेट में चाकू वैसा ही था। बताया जाता है कि प्रेम पर पुरानी दुश्मनी के चलते यह हमला किया गया। प्रेम और हिमांशु एक ही मोहल्ले में रहते हैं। हमलावर युवक उसका पीछा कर रहे थे। हमले के बाद आरोपी युवक भाग गए। प्रेम यादव की हालत गंभीर बताई जाती है। अब तक हमलावर युवकों का पता नहीं चल पाया। राजापेठ पुलिस ने मामला दर्ज कर उनकी सरगर्मी से तलाश शुरू कर दी है। तीन दिन के विश्राम के बाद शनिवार को सुबह पाँच बजे से अमरावती शहर सहित जिले में रिमझिम बारिश हुई। पूरा दिन यह बारिश हुई। इस एक दिन में शहर में 16 मिमी बारिश रिकॉर्ड हुई। आगामी दो दिनों तक शहर सहित जिले में मध्यम स्वरूप में बारिश रहने का अनुमान मौसम विभाग ने दर्शाया है। इस वर्ष जुलाई माह में समाधानकारक बारिश जिले में हुई है। इस कारण वर्तमान स्थिति में अनेक क्षेत्रों में फसलों की स्थिति काफी अच्छी है, लेकिन लगातार बारिश की जिले में अभी भी प्रतीक्षा है। मौसम विभाग के प्राध्यापक अनिल बंड ने आगामी दो से तीन जिले के कुछ इलाकों में मध्यम और कुछ क्षेत्र में मूसलाधार बारिश होने की संभावना व्यक्त की है। जुलाई माह में बारिश का जोर कायम रहने से किसानों ने खरीफ की बुआई को गति दी है। छह लाख इक्यासी हजार दो सौ छिहत्तर हेक्टेयर क्षेत्र यानी तिरानवे फीसदी बुआई पूर्ण हो गई है। रविवार 21 जुलाई को गुरु पूर्णिमा निमित्त शहर के विभिन्न क्षेत्रों के मंदिरों में तैयारियां की गई थी। जगह जगह विविध कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। राजापेठ स्थित सीताराम बाबा मंदिर और बडनेरा रोड स्थित संकट मोचन हनुमान मंदिर में भक्तगण सुबह से ही दर्शन के लिए आने लगे। सीताराम दास बाबा मंदिर में गुरु पूर्णिमा महोत्सव शनिवार रात आठ बजे से बाबा का दुग्धाभिषेक कर मनाना शुरू हुआ। पंडितों ने मंत्रोच्चार के साथ संपूर्ण विधि पूर्ण की। रात साढ़े आठ बजे महेश पारायण मंडल द्वारा संगीतमय सुंदरकांड बाबा के चरणों में प्रस्तुत किया गया। आज रविवार को सुबह से ही भक्तों का बाबा की पूजा अर्चना करने भीड़ उमड़ पड़ी थी। इस तरह बडनेरा रोड स्थित संकट मोचन हनुमान मंदिर में भी भक्तों का तांता लगा रहा। सभी तरफ गुरु पूर्णिमा उत्सव धूमधाम के साथ मनाया जा रहा था।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः। अज्ञानातिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुषे मिलितं येन तस्मै श्री।
गुरुवे नमः। बोल सतगुरुदेव की जय। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरु साक्षात् परब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः।
पत्नी को पहले पति से हुई पाँच वर्षीय बेटी का महिला के दूसरे पति द्वारा अपहरण किए जाने की सनसनीखेज घटना प्रकाश में आई है। इस प्रकरण में बडनेरा पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपी की तलाश शुरू की है। फरार आरोपी का नाम राजूरा बाजार निवासी नरेश विठोबा लादे उम्र चौवालीस बताया है। बताया जाता है कि संबंधित महिला का कुछ वर्ष पहले विवाह हुआ, उसे दो बेटी है, लेकिन पति पत्नी के बीच विवाद होता रहने से महिला ने पहले पति को छोड़कर नरेश लादे से विवाह किया। दोनों का घर संसार अच्छा चल रहा था। उसे एक बेटा भी हुआ, लेकिन नरेश को शराब की लत रहने से वह शराब में ही पैसे उड़ाता था। इस कारण महिला मायके आ गई थी। अठारह जुलाई को संबंधित महिला घर में सो रही थी, तब नरेश वहां पहुंचा और पहले पति से हुई पाँच वर्षीय बेटी को लेकर चला गया। महिला के यह बात ध्यान में आते ही उसने तत्काल बडनेरा थाने में शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है, लेकिन अब तक आरोपी और बालिका का पता नहीं चल पाया। लोहे के पलंग पर पति के पैर बांधकर उसकी साठ वर्षीय पत्नी पर दो नराधमों ने सामूहिक बलात्कार किया रहने की घटना चांदूर बाजार तहसील के सिरसगांव कस्बा शिवार में गुरुवार की रात घटी। पुलिस ने इस प्रकरण में पीड़िता की शिकायत पर करसगांव निवासी अब्दुल नईम उर्फ नम्मू अब्दुल अली इकतीस को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि प्रकाश पानसे फरार बताया जाता है। जानकारी के मुताबिक पीड़ित महिला और उसका पति खेत शिवार में रहते हैं। गुरुवार की रात वह सोने की तैयारी में थे, तब अब्दुल नईम और प्रकाश पानसे वहां पहुंचे। वह महिला का हाथ पकड़कर जबरदस्ती ले जाने लगे। तब उसके पति ने इन युवकों को रोकने का प्रयास किया। इन आरोपियों ने उसके पलंग से हाथ पैर बांध दिए और महिला को कुछ दूरी पर ले जाकर आबरू लूटी। जब महिला ने चीखना शुरू किया तब आरोपियों ने उसे पीटा, जिससे वो बेहोश हो गई। पश्चात आरोपी वहां से भाग गए। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू की है। तीन साल पहले बच्चू वानखड़े हत्याकांड की खुन्नस निकालते हुए गुरुवार की रात केडिया नगर में रोहित मांडले को आरोपियों ने के घाट उतार दिया। इस वारदात में दोनों गुटों में फिर बड़ा गैंगवार होने के आसार दिखाई दे रहे हैं। पता चला है कि मांडले हत्याकांड के तीन दिन पहले ही आरोपियों ने इंस्टाग्राम पर स्टोरी अपलोड की थी कि तीन दिन में लेंगे विकेट। फिर भी पुलिस के खुफिया तंत्र को मालूम नहीं पड़ा, जबकि सोशल मीडिया पर वॉच रखे जाने का लगातार दावा किया जाता है। मांडले हत्याकांड में फरार आरोपी करण डेंडवाल, समीर डोंगरे, लखन शेरेकर और दादू जाम्बुलकर की राजापेठ पुलिस तलाश कर रही है। वानखड़े हत्याकांड में मृतक रोहित वानखड़े आरोपी था। तीन साल में दोनों गुटों में पाँच से छह बार विवाद हुए, लेकिन दो महीने से विवाद इतना बढ़ गया कि एक दूसरे के खून के प्यासे हो चुके थे। गुरुवार की रात आरोपी नशे में चूर होते हुए रोहित मांडले को केडिया नगर में रात 12 बजे देखते ही पहले कार से उड़ाया, चाकू से वार कर दिए। जानकारी यह भी है कि दो महीने पहले ही रोहित की हत्या करने के फिराक में थे। रोहित की हत्या के एक घंटे के भीतर राजापेठ पुलिस ने आरोपी भूषण वाटकर, यश काटे, नितिन इंगोले, सोनू झांझोटे और अंशु सोनोने को गिरफ्तार कर लिया। शुक्रवार को दोपहर अदालत में पेश करने पर आरोपियों को 25 जुलाई तक पुलिस रिमांड में रखने के आदेश दिए हैं। जिले में अपहरण का ग्राफ तेजी से बढ़ता जा रहा है। विशेष तौर पर नाबालिगों की संख्या सर्वाधिक होने से चिंता का विषय बना हुआ है। शुक्रवार को शहर के राजापेठ, बडनेरा व ग्रामीण के धारनी व मंगरूल चवाला क्षेत्र से चार नाबालिग का अपहरण हुआ है। पुलिस ने चारों मामलों में अज्ञात आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। जानकारी के अनुसार धारनी थाना क्षेत्र के कुसुमकोट निवासी ईश्वर अशोक मेश्राम शुक्रवार की दोपहर एक बजे कंप्यूटर क्लास जाने के लिए घर से निकला, लेकिन देर रात तक घर न लौटने से परिजनों ने तलाश की। कहीं भी पता न चलने से मामला थाने में पहुंचा। परिजन की शिकायत पर पुलिस ने अज्ञात के खिलाफ अपहरण का मामला दर्ज कर तलाश शुरू कर दी है। वहीं मंगरूल चवाला निवासी सत्रह वर्षीय नाबालिग दुकान में किसी काम से गई थी। काफी देर तक घर न लौटने से आसपास के गांव में परिजनों से तलाश की, लेकिन कहीं भी पता नहीं चल पाया। जिसके साथ बडनेरा थाना क्षेत्र के राजूरा बाजार निवासी चौदह वर्षीय नाबालिग शुक्रवार के दोपहर घर पर किसी को न बताए निकल गई और राजापेठ थाना क्षेत्र के सातुरना निवासी पंद्रह वर्षीय नाबालिग घर से लापता होने के चलते तलाश की, लेकिन पता न चलने से तीनों मामले थाने में पहुंचे। अज्ञात आरोपी के खिलाफ पुलिस ने अपहरण का मामला दर्ज कर तलाश शुरू कर दी है। लगभग बाईस माह पहले शहर के प्रभात टॉकीज के निकट राजेंद्र लॉज के निचले माले पर स्थित राजदीप कलेक्शन का स्लैब ढहने से हुए हादसे में पांच लोगों की मौत हुई थी। इस हादसे के लिए राजेंद्र लॉज के मालिक हर्षल शाह, सुशील शाह, जिस ठेकेदार ने लॉज के ऊपरी माले गिराने का ठेका लिया था वह अब्दुल सादिक लॉज के निचले माले का स्ट्रक्चरल ऑडिट बनाने वाले विनोद बोहरा, राहुल जैन तथा मनपा के राजापेठ जोन के तत्कालीन उप अभियंता सुहास चौहान व शाखा अभियंता अजय विंचुरकर के खिलाफ शनिवार को कोतवाली पुलिस ने स्थानीय जिला सत्र न्यायालय में चार्जशीट दाखिल की है। हादसे के लगभग 22 माह बाद इस बहुचर्चित मामले में पुलिस ने चार्जशीट दाखिल की। हाईकोर्ट की नागपुर खंडपीठ ने 11 जनवरी 2024 को राजेंद्र लॉज मामले में चार्जशीट दाखिल करने के आदेश कोतवाली पुलिस को दिए थे। उल्लेखनीय है कि 30 अक्टूबर 2022 को राजेंद्र लॉज के निचले माले पर स्थित राजदीप कलेक्शन के स्लैब की मरम्मत का काम करते समय स्लैब ढह जाने से मलबे में दबकर राजदीप कलेक्शन के मैनेजर रविंद्र परमार समेत पांच लोगों की मौत हो गई थी। उस समय पुलिस ने शाह पति पत्नी अब्दुल सादिक और राहुल जैन पर मामला दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार किया था। वहीं इस घटना के लिए मनपा के उप अभियंता सुहास चौहान और शाखा अभियंता अजय विंचुरकर दोषी पाए जाने से यह दोनों लगभग चार माह तक मनपा में छुट्टी की अर्जी डालकर फरार हुए थे। इस मामले में मनपा के उप अभियंता सुहास चौहान और शाखा अभियंता अजय विंचुरकर पर मामला दर्ज करने के बाद दोनों को नागपुर हाईकोर्ट ने लगभग चार माह बाद गिरफ्तारी पूर्व जमानत दी थी। उसी समय विनोद बोहरा ने भी हाईकोर्ट में जमानत ली।
शहर में आए दिन बंद घरों को निशाना बनाकर लाखों रुपए के आभूषण और नगद चोरी होने के मामले सामने आ रहे हैं, जिसे लेकर शहर में चोर सक्रिय रहने से पुलिस तलाश में जुटी है। इस तरह शुक्रवार की रात शहर के राजापेठ और गाड़गेनगर परिसर के चार बंद घरों में सेंधमारी कर आठ लाख रुपए से अधिक के आभूषण चोरी कर लिए गए। इस मामले में पुलिस ने अज्ञात आरोपियों के खिलाफ चोरी का मामला दर्ज कर आसपास के सीसीटीवी फुटेज खंगालते हुए डीबी स्क्वाड और अपराध शाखा के दल जांच में जुटे हैं। विशेष तौर से चोरी के मामले में गाड़गेनगर परिसर में सर्वाधिक चोरी देखी गई है। इस तरह शुक्रवार को गाड़गेनगर के सोनल कॉलोनी निवासी अभय काठोले किसी काम से शुक्रवार को परिवार के साथ बाहर गए थे, लेकिन रात 11 बजे वापस लौटे तो उनको ताला टूटा दिखाई दिया। अज्ञात चोरों ने घर की अलमारी से 10 ग्राम सोने का सिक्का, 40 ग्राम चांदी के आभूषण, ऐसा कुल इक्यासी हजार का माल चोरी कर फरार हो गए। वहीं राठी नगर निवासी हर्षवर्धन निस्ताने के घर का ताला तोड़कर अलमारी से पंद्रह हजार रुपए नगद चोरी कर लिए, जबकि गाड़गेनगर के जय सियाराम नगर में बंद घर में सेंधमारी करते हुए सोलह हजार के आभूषण चोरी कर लिए। तीनों ही मामलों में पुलिस ने अज्ञात आरोपी के खिलाफ चोरी का मामला दर्ज कर लिया। राजापेठ थाना क्षेत्र के माधव नगर निवासी अनिरुद्ध रविंद्र जोशी गुरुवार को परिवार के साथ बाहर गांव गए थे। शुक्रवार की रात बारह बजे घर पर लौटे तो ताला टूटा दिखाई दिया। घर का सारा सामान बिखरा पड़ा था। अज्ञात चोर ने घर में सेंधमारी करते हुए अलमारी से तीन लाख रुपए नगद, पांच तोला सोने के कंगन, दस तोले सोने के बीस नग अंगूठी, चांदी के बर्तन, सोने के नेकलेस, ऐसा कुल सात लाख रुपए का माल चोरी कर फरार हो गए। राजापेठ पुलिस को सूचना मिलते ही पुलिस और फॉरेंसिक टीम मौके पर पहुंची। पंचनामा कर सबूत इकट्ठा करने की कोशिश की। अज्ञात आरोपी के खिलाफ चोरी का मामला दर्ज कर सरगर्मी से जांच की जा रही है। नकली फूड लाइसेंस बनाकर देने वाले दो आरोपियों को पथरोड पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इस बात की जानकारी ली जा रही है कि इन लोगों ने अब तक कितने लोगों को नकली लाइसेंस तैयार करके दिए हैं। अचलपुर तहसील के पथरोड में निखिल अशोक तुरखड़े का शेतकरी ढाबा है। इस ढाबे पर 30 अप्रैल को कोंडाली निवासी आकाश उर्फ चिंटू दीपक व्यवहारे, वैभव मोहन सवई यह आए। इस दौरान फूड लाइसेंस बनाकर देने की बात कहते हुए सात सौ रूपए का खर्च बताया। शुरुआत में पाँच सौ रूपए लेने के बाद दो मई को दोनों पुनः ढाबे पर गए। आकाश ने साथ में आए वैभव की पहचान साहेब के साथ होने की बात कहकर दो सौ रुपए जमा कर लाइसेंस ले जाने के लिए कहा। इस दौरान जब दोनों से पहचान पत्र मांगा गया तो दोनों ने पहचान पत्र नहीं दिखाया। संदेह होने पर जब उनसे पुलिस स्टेशन चलने के लिए कहा तो दोनों अपनी दोपहिया ढाबे पर ही छोड़कर वहां से भाग गए। दोनों पर धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया गया। तब से ही ये लोग बार-बार जगह बदल रहे थे, इस वजह से इनका पता नहीं चल पा रहा था। आखिरकार थानेदार सुनील पवार ने राहुल कालबांडे के साथ मिलकर टीम तैयार की और आरोपी की तलाश कर उन्नीस जुलाई को उसे गिरफ्तार किया। वैभव गवी ने नकली लाइसेंस तैयार किया था। उसके पास से होंडा एक्टिवा, सैमसंग कंपनी का प्रिंटर, मोबाइल जब्त किया गया। अदालत के सामने पेश करने पर दोनों को एक दिन पुलिस रिमांड पर भेजा गया है।